अएक और बड़ी खबर आ गई है यूरोपईन देशों में भी एक जुटता इस वक्त इस यूकरेण मसले को लेकर नहीं दिख रही है एक मत यूरोप के सारे देश हो यूक्रेन को लेकर ऐसा नहीं है यूक्रेन को लेकर EU यानि यूरोपियन यूनियन की सदस्ता देने पर एक राय नहीं मिल रही है कई देश ऐसे हैं जो कह रहे हैं इउकी सदस्थिता उक्रेन को मिल जाया और कई देश यूके हैं जो यह कह रहा है कि नहीं हम इस चीज के लिए तयार नहीं है इसके क्या माने है अनिल्ट रिगुणायग इसके माने सिर्फ यह हैं कि अभी तथ जो उनकी पोसीजर्स है यूरोपेन उनियन की इनोंने कहा है कि स्पेशल पोसीजर बनाए इसके अंतरगत यूकरेन को जल्दी से जल्दी यूरोपेन उनियन में शामिल किया जा सके लेकिन यह जो है संभब नहीं है उनके लिए भी करना इस वगद इस वगद रहे हैं कि अभी तक जो हैं सिर्फ इनको उक्सार रहे हैं वोड़ा बहुत असला प्रवाइड कर रहे हैं क्योंकि बेसिक गेम आप सोच लड़ाई रश्या और उक्रेन की बीचके नहीं है यह लड इन लोगों को इस तरह की सिट्योशन में डाल दिया अब यह जो सबढ़ने की कोशिश कर रहे हूं कि अगर यह यू की सदस्ता ले ले या सदसे बन जाए यह योक्रेन तो इससे क्या परक पड़ेगा और सदस से ना बने तो इससे क्या फरक पड़ेगा दोनों चीजे कि अगर वह यूरोपेन यूनियन का सदस से बन जाता है तो यूरोपेन यूनियन जितना भी एकॉनोमिक असिस्टेंस है वो उनको डारेक्ली अज़े मेंबर प्रवाइट कर सकती है और नेटो कंट्रीज पार्टिसिपेट इस लिए नहीं कर सकते विस बार में डारेक्ली क्योंकि उनका ये फॉस्टिशिशन है कि अगर कोई नेटो कंट्री पर अटेक्क अगर तब ही वो लड़े सकते हैं इंडिविज्योली या कर नहीं लड़ सकते तो इसलिए जब तक एसके मेंबर नहीं बनेंगे तब तक उनको वो भायते नहीं मिल सकते ताया है वो स्ब्स यह वक्त तो यह कम से कम जानमाल की हानी हो यह सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है अब आती हो आपके पास एक और बड़ी कबर आपको यह बता दूब बेलरूस बात्चीत हो रही है इसे शुरू हुए कुछ घंटे तो हो गये हैं अब जरा आप इस चीज को समझ लीजिए क आज की तारीक में बेलरूस में हो रही इन दोनों देशों की बैठा कैनी रश्या और युक्रेन की क्यों जरूरी हो जाती है